नमस्कार दोस्तों, आज मैं करेले की सब्ज़ी की बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी लेकर आई हूँ आप सभी के लिए, जिससे करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे और साथ ही खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। चलिए हम इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे 250 ग्राम करेले लेंगे। तो मैंने इसे छीला नहीं है, मैं इसी तरीके से बीच में से इसे कट कर रही हूँ और इसके बीच के जो बीज हैं उसे चम्मच की सहायता से इस तरीके से निकालूँगी, जिससे ये बीज से पूरा खाली हो जाएगा। अब इसे बीच में से कट करके हम लंबे लंबे इसके भाग कर लेंगे और पतली पतली बिल्कुल स्लाइस कट कर लेंगे इस तरीके से। आप किसी भी तरीके से करेले को काट सकती हैं, बस उसके बीज निकाल लें, आप छिलका भी चाहे तो उसका उतार सकती हैं। तो ये हमने करेले को कट करके रेडी कर लिया है। अब इसके ऊपर हम आधा चम्मच नमक डालेंगे और साथ ही यहाँ हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इस करेले को हम कम से कम एक घंटे के लिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स करके छोड़ देंगे ढक्कन लगाकर। ढक्कन पूरी तरीके से पैक होना चाहिए ताकि अंदर जो भाप बनेगी उससे करेले का जो भी पानी है वो बाहर निकल जाएगा। तब तक चलिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हम मिक्सर जार में एक चौथाई कप के लगभग मूंगफली दाने लेंगे, जिसे मैंने भून लिया है। इसके छिलके मैंने नहीं उतारे हैं। साथ ही यहाँ पे 10-12 लहसुन की कलियाँ लेंगे। एक चौथाई चम्मच यहाँ पे मैंने चीनी ली है और साथ ही एक चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इन सभी को हम दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने पीस लिया है, बिल्कुल दरदरा है और ये मसाला बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है और करेले की कड़वाहट को दूर करने का भी काम करता है। साथ ही मैंने यहाँ पे चार प्याज लिए हैं, जिसे इस तरीके से लंबा लंबा लच्छे जैसा कट कर लिया है। इसके साथ ही हम एक घंटे बाद ढक्कन हटाकर देख लेते हैं तो हम देखेंगे करेले में नीचे बहुत सारा पानी जमा हो गया है। तो इसे अच्छी तरीके से दोनों हाथ से दबाते हुए हम इस तरीके से निचोड़ लेंगे और इसका सारा पानी निकाल लेंगे और अच्छे से दो से तीन बार हम इसे वॉश कर लेंगे। और इस तरीके से ये देखिए हमारा करेला जो है बिल्कुल तैयार हो गया है बनाने के लिए। यहाँ हमने कढ़ाई अच्छी तरीके से गर्म कर ली है। दो बड़े चम्मच हम तेल डालेंगे। करेले में थोड़ा ज़्यादा तेल लगता है। तेल गर्म हो जाने पर एक चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे। अच्छी तरीके से जीरे को भून लेंगे। इसके बाद जो करेले कट किए हुए थे उसे हम इसमें डाल देंगे और अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स करेंगे। करेले को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे ही अच्छी तरीके से भूनेंगे। साथ ही हम थोड़ा नमक डाल दे रहे हैं ताकि करेले जल्दी से पक जाएं। इसी तरीके से चलाते हुए जब तक करेले क्रिस्पी नहीं हो जाते, पूरी तरीके से पक नहीं जाते हैं, तब तक हमें इसे भूनना है। तो ये देखिए पूरे हो चुके हैं करेले। अब हम इसके बाद प्याज कटे हुए डालेंगे और साथ ही स्वाद के अनुसार नमक और डालेंगे। साथ ही एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल रहे हैं। सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करके हमें भूनना है। जब प्याज आधे पक जाएंगे तब हमने जो पिसा हुआ मसाला रखा था उसे हम इसमें डालेंगे। ये मूंगफली का मसाला है।
इसमें लहसुन कच्चा हमने डाला था, इसीलिए उसे भी बहुत अच्छे से भूनना ज़रूरी है। जब तक उसकी कच्ची स्मेल नहीं जाती तब तक भूनना है। साथ ही हम कुछ मसाले डाल रहे हैं, तो एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और साथ ही यहाँ एक चौथाई चम्मच अमचूर पाउडर भी हम डाल रहे हैं। अब हमें सभी मसालों को अच्छी तरीके से मिला लेना है और बस इसी तरीके से पाँच से सात मिनट तक के इसके अच्छे से हमें भुनाई करनी है। लो टू मीडियम गैस की फ्लेम रखनी है और इसे थोड़ी थोड़ी देर में हमें चलाते रहना है। तो ये देखिए इसका पूरा जो रंग है वो चेंज हो गया है और karele pyaz सभी बहुत अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो हमारे करेले की कुरकुरी और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। आप सभी का बहुत धन्यवाद।